हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सभी लोग? आज हम इस वीडियो में हम करने वाले हैं इंग्लिश का 4.2 जिसका नाम क्या है, The Luncheon. ठीक है, तो देखो पहले मैं आपको इसको वार्मिंग, वार्मिंग अप कराऊंगा, ठीक है। उसके बाद हम ये जो मार्जिन क्वेश्चन है ये करेंगे और लास्ट में हम इंग्लिश वर्कशॉप करेंगे। ओके, तो मैं आपको सब कराऊंगा, लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को प्रेस करो ताकि आपको हमारे नए नए वीडियोस मिले। और इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने एक प्लेलिस्ट का लिंक दिया है जिस पर आप क्लिक करोगे तो आपको हमारे सारे वीडियोस मिल जाएंगे। ठीक है, 10वीं क्लास के सारे वीडियोस मिल जाएंगे। ओके, तो यहाँ पे देखो पहले वार्मिंग अप में आपको सबसे पहले क्या दिया है, talk with your partner and discuss the following question. यहाँ पे देखो बोल रहे हैं आप अपने पार्टनर जो आपका दोस्त है उससे बात करो और ये सारे क्वेश्चन डिस्कस करो। क्या है पहले देखो, have you ever been invited to a lunch at any hotel by your friend. देखो ये आपको अपने ओन वर्ड्स में लिखना है। देखो पहले क्या बोलेगी कि आप कभी लंच के लिए इनवाइट किए गए हो कोई होटल में अपने दोस्त के द्वारा, तो आपको लिखना है अपना एक्सपीरियंस जो भी आपका है। बी क्या है, what was the occasion, और क्या बोल रहे हैं कि वो जो मौका था जो आपके दोस्त ने आपको इन्वाइट किया था वो कैसा था। सी क्या है, did you enjoy the lunch, why. अब क्या बोले कि आपको लंच अच्छा लगा था और क्यों। तो ये सारे क्वेश्चन आपको अपने ओन वर्ड्स में लिख सकते हो आप, ठीक है, ओन वर्ड्स में भी लिख सकते हो। चलो भी आगे देखते हैं। सेकंड में क्या है, डिस्कस इन पेयर्स। बोले आपको ये ग्रुप में, अ, पेयर बना के डिस्कस करना है। क्या है, people with foibles are often not conscious of them, do you agree, uh, और डिसएग्री, वाई। तो देखो इसमें आपको अपना, इसमें भी अपना ओपिनियन देना है और अगर आप चाहो तो ऐसे आंसर लिख सकते हो। ओके, अभी देखो आपको थर्ड में क्या दिया गया है। यहाँ पे थर्ड में आपको बोले as you know every country has its own currency, find out the currency of at least 6 countries along with their current exchange rate in India. अब देखो क्या बोल रहे हैं कि जैसे कि हम जानते हैं कि हर कंट्री की अपनी खुद की करेंसी होती है, खुद का पैसा होता है, तो ऐसे ही हमें बोल रहे हैं कि 6 कंट्रीज़ जो है उनके, अ, जो क्या नाम है करेंसीज हैं उनके बारे में हमें पता लगाना है और उनका एक्सचेंज रेट क्या है इंडिया में, मतलब कि उनकी करेंसी हमारे इंडियन रुपीज़ में कितनी होती है। अ, with the help of the internet one is done for you. देखो क्या बोले, ये सब हमें इंटरनेट की मदद से, मदद से करना है और एक हमारे लिए किया गया। यहाँ पे देखो क्या स्विट्जरलैंड की करेंसी हमें दी गई है 1 फ्रैंक। स्विट्जरलैंड की जो करेंसी है, जो पैसा है उसको बोलते हैं 1 फ्रैंक। तो 1 फ्रैंक इंडियन रुपीज़ में कितना होता है, 66.73 इंडियन रुपीज़ होता है I N R, ठीक है। तो ऐसे ही हमें यहाँ पे ऐसे 6 ढूंढ कर लिखना है, ठीक है। तो देखो इसका आंसर आप इस तरीके से लिख सकते हो। यहाँ पे हमारा पहले में कंट्री है, कंट्री आएगी, कौन सी कंट्री को करेंसी है, then currency, अ, का नाम क्या है, फिर exchange rate in Indian currency, उसके, उस करेंसी की कीमत इंडियन करेंसी में कितनी होती है वो लिखना है। ओके, ठीक है, तो यहाँ पे हमारा ये हो गया है। अभी चलते हैं मार्जिन क्वेश्चन पे। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे आपको क्या है, मार्जिन क्वेश्चन में पहले क्या है, what is the profession of the narrator. तो देखो इसका आंसर ये रहेगा। ओके, अभी देखो सेकंड आपको क्या है, when was the lady free, मतलब कि जो लेडी थी वो फ्री कभी थी, तो इसका आंसर देखो ये रहेगा। ठीक है, अभी देखो सेकंड में देखते हैं, आगे अभी देखो क्या है, थर्ड क्वेश्चन जो हमें दिया गया है क्या है, where and when did the did they decide to have luncheon. तो देखो इसका आंसर ये रहेगा। देखो लंचन मतलब क्या होता है आपको तो पता होगा ना, लंच, उसी का यहाँ पे ये दूसरा वर्ड है लंच का, जो दोपहर का खाना रहता है, ये तो आपको पता ही होगा आपने अगर चैप्टर पढ़ा है तो। ओके, चलो अभी आगे चलते हैं। अभी देखो अगले पेज पे हमें मार्जिन क्वेश्चन में क्या है, what do you think the woman reassured the narrator about. तो इसका आंसर देखो ये रहेगा। ओके, अब देखो अब यहाँ पे आगे आपको क्या है, I never eat anything for luncheon, explain the irony in this line. तो इसका आंसर देखो आप ये लिख सकते हो। ठीक है, तो देखो ये पेज का हमारा लास्ट मार्जिन क्वेश्चन क्या है, यहाँ पे देखो क्या है, what does the use of the word sank suggest about the narrator's feeling. तो इसका आंसर देखो ये रहेगा। ठीक है, चलो अभी आगे चलते हैं। अब अगले पेज पे आते हैं। यहाँ पे देखो आपको मार्जिन क्वेश्चन में क्या है, यहाँ पे आपको बोल रहे हैं I was past caring now, in your view explain why the narrator feels this way. तो इसका आंसर देखो ये रहेगा। ओके, अभी देखो आपको अगला क्वेश्चन क्या है, then a terrible thing happened, describe the narrator's emotion at this point in the story, why does he express this emotion. तो देखो इसमें जो आपको आंसर लिखना है आप ये लिख सकते हो, ये इसका कंप्लीट आंसर है। चलो अभी नेक्स्ट पेज पे चलते हैं, देखते हैं वहाँ पे क्या है। यहाँ पे भी हमारे मार्जिन क्वेश्चन है। देखो लास्ट में क्या है, देखो how many things did the guest eat in all. तो इसका आंसर देखो ये रहेगा।
ठीक है। तो अभी हम चलते हैं इंग्लिश वर्कशॉप पे। हमारा हमारा जो warming अप और मार्जिन क्वेश्चन हो गए, अभी वर्कशॉप पे आते हैं। ये देखो मेरे स्टूडेंट की बुक है, तो थोड़ा उसने अच्छे से लिखा नहीं है, आप टेंशन मत लो, मैं आपको अच्छे से बताऊंगा। ओके, तो देखो पहला क्या है, choose the correct option from the bracket and fill in the blanks given below. यहाँ पे हमें फिल करना है। तो पहला क्या है, the chief guest dash the students. तो इसमें क्या रहेगा आपका, आपका यहाँ फर्स्ट आंसर रहेगा एड्रेस्ड, ये आपका है फर्स्ट। ओके, ये फर्स्ट है। सेकंड क्या है, the crow was dash to sing. तो यहाँ पे क्या रहेगा आपका, ये रहेगा आपका सेकंड का अनवाइज। ओके, ये आपका सेकंड है। ठीक है, उसके बाद थर्ड क्या आपका सी क्या, I invited my relatives to dash. तो यहाँ पे क्या रहेगा आपका, ये रहेगा थर्ड लंचन। ओके, ये आपका थर्ड है। डी क्या है, parents always dash on children to be allrounders. इसका क्या रहेगा आपका, ये रहेगा, ये आपका रहेगा फोर्थ इंसिस्ट। ठीक है, ये फोर्थ रहेगा। उसके बाद लास्ट क्या है आपको, the king decided to donate his wealth among his subjects dash. तो यहाँ पे आपका क्या रहेगा, जनरसली। ठीक है, ये आपका रहेगा फिफ्थ का, मतलब डी का। ठीक है, आ, मैंने वन टू थ्री लिख दिया, आप चाहिए तो ए बी सी डी लिख दो। ओके, चलो अभी आगे चलते हैं। सेकंड में क्या है, देखो यहाँ पे आपको बोल रहे हैं go through the story again and find out various instances which create humour in the luncheon. Complete the table by picking up various humorous instances and particular line from the story. One is done for you. देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं हमें कि जो ह्यूमर इंस्टेंस है, मतलब कि जो भी घटना है, थोड़ा आप बोल सकते हो फनी जो घटना है, वैसे टाइप की हमें लाइन पिक करना है और इसमें क्या इंस्टेंस है वो हमें लिखना है यहाँ पे। ठीक है, ह्यूमरस इंस्टेंस यहाँ पे और लाइन जो है वो यहाँ पे लिखना है। तो देखो एक हमारे लिए किया गया है, तो देखो इसे आप इस तरीके से लिख सकते हो, ये इसका कंप्लीट आंसर रहेगा। ओके, अभी देखो आगे आप आओगे तो आगे क्या है यहाँ पे आपको, यहाँ पे आपको बोल रहे हैं who said these words sentences under what circumstances. तो देखो ये किसने किससे कहा है और किस सर्कमस्टेंस में क्या है वो बताना है। ठीक है, तो देखो यहाँ पे आपको वर्ड है, सेंटेंस है, यहाँ पे who said है, यहाँ पे अंडर what सर्कमस्टेंसेस है। तो देखो ये जो आपको फिल करना है ये टेबल इस तरीके से करना है। ठीक है, तो चलो अभी आगे चलते हैं। अभी देखो आगे आप देखोगे यहाँ पे फोर्थ क्वेश्चन में आपको क्या दिया गया है। यहाँ पे बोल रहे हैं answer in your own words, आपको ओन वर्ड्स में आंसर करना है। पहले क्या है देखो, although the author was not vindictive man, he was very happy to see her weigh twenty one stone and had finally had his revenge. What makes him say this, explain. तो देखो ये जो है आप इस तरीके से इसका आंसर लिख सकते हो, या अगर आप चाहो तो अपने ओन वर्ड्स में एक्सप्लेन कर सकते हो ये आंसर। ओके, ठीक है, अब देखो बी में क्या है, there are quite a few places where the author uses his, uh, uses the expressions my heart sank, panic seized etcetera. What was the reason for this, explain. तो इसमें देखो ये इसका जो आंसर है आप इस तरीके से लिख सकते हो। What are the instances which create humour in the Luncheon, तो इसका देखो आंसर आप इस तरीके से लिख सकते हो। उसके बाद डी के आपको देखो, describe the use of irony and humour in the Luncheon, तो इसका आंसर देखो इस तरीके से रहेगा। ठीक है, अभी देखो आपको यहाँ पे फिफ्थ में क्या है, pick out the words and phrases in the story that indicates that the author was not financially well off, one is done for you. तो देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि हमें कुछ वर्ड्स और फ्रेजेस पिक करके बताना है कि जो ऑथर था वो फाइनेंशियली अच्छे नहीं थे, उनके मतलब पैसे उतने नहीं थे उनके पास। एक देखो हमें बताया गया है वर्ड्स देखो क्या है, नॉट अफोर्ड, मतलब वो अफोर्ड नहीं कर सकते थे, और फ्रेज में क्या है, बियॉन्ड माई मीन्स। तो देखो ये, ये दो आपके लिए किया गया, वैसे आगे आपको करना है। ठीक है, तो देखो इस तरीके से आप लिख सकते हो यहाँ पे। ओके, अब देखो आप, अ, सिक्स में क्या दिया गया है, सिक्स में हमें दिया गया है, अ, after reading the story put the following events into the correct order. ठीक है, तो देखो यहाँ पे देखो इस तरीके से इसको ये ऑर्डर में आपको डालना है। ठीक है, देखो आपको फर्स्ट रहेगा ये बी फर्स्ट रहेगा आपको, और सी आपको सेकंड रहेगा, देन आपको थर्ड रहेगा आपका जी, फोर्थ आपको रहेगा आई, देन फिफ्थ रहेगा आपका ई, देन सिक्स रहेगा आपका एफ, सेवेंथ आपका रहेगा एच, एट्थ आपका रहेगा डी, नाइन्थ आपका रहेगा ए, एंड लास्ट आपका रहेगा जे। ठीक है, ये सारे करेक्ट है, इसके लिए मैंने उसी पे आपको दे दिया। ठीक है, ऐसे आप ये जो इंस्टेंसेस है, अ, जो इवेंट्स है सॉरी, इसको आप ऐसे अरेंज कर सकते हो। ठीक है, चलो अभी आगे देखते हैं। अब सेवेंथ में देखो आपको क्या है, यहाँ पे बोले आपको irony is the expression of meaning through the use of language signifying the opposite. Describe the use of irony in the Luncheon. Pick the sentences, uh, sentences from the story that are examples of irony. Fill in the table A, the general direct meaning, while in the table B, its hidden meaning or the opposite meaning intended by the speaker. One is done for you.
तो देखो जो टेबल में है, क्या पहले यहाँ पे सेंटेंस रहेगा, जो सेंटेंस है उसका उसका डायरेक्ट मीनिंग क्या है, फिर उसके अंदर हिडन मीनिंग क्या है, मतलब उसका एक्चुअल मीनिंग क्या बन रहा है, उसका हिडन मीनिंग जो बोला जा रहा है वो आपको यहाँ पे लिखना है। तो देखो एक आपके लिए किया गया है, ठीक है। क्या है देखो, if I cut, if I cut out coffee for the next two days, ठीक है, ये सेंटेंस है, इसका डायरेक्ट मीनिंग क्या होगा, टू स्टॉप ड्रिंकिंग कॉफ़ी, मतलब कि कॉफ़ी पीना रोक देना। उसका हिडन मीनिंग क्या है, to stop spending money in order to save money for some purpose. इसका हिडन मीनिंग ये हुआ कि चाय पीने का जो, कॉफ़ी पीने का जो रोकने का हिडन मीनिंग है कि पैसे की बचत करना कुछ वजह, कुछ वजह से, ठीक है। तो इसी तरीके से आपको एक सेंटेंस लेना है, उसका डायरेक्ट मीनिंग क्या बन रहा है, उसका, उसका हिडन मीनिंग क्या है वो आपको करना है। तो इस तरीके से आप कर सकते हो, ठीक है। अब देखो आपको एट्थ में क्या दिया गया है, यहाँ पे एट्थ में आपको बोल रहे हैं fill in the blank a word और a phrase given in the brackets in their appropriate forms. तो देखो यहाँ पे आपको one two three four five total दिए गए हैं। तो अब देखो कैसे लिखोगे, पहला क्या देखो, I never dash my stomach she said, तो क्या रहेगा, I never overload my stomach she said. Second का I was dash when the menu was bought, तो आप क्या लिखोगे, I was startled when the menu was bought. Third क्या है, तो author dash the guest at the play, तो आपका क्या रहेगा, the author caught, caught the sight of the guest at the play, ठीक है, ये रहेगा आपका। फिर फोर्थ में क्या आपको, I had seen asparagus in the shops my mouth often dash at the sight of them, तो क्या रहेगा आपका, वाटर्ड, ठीक है, वाटर्ड रहेगा। उसके बाद, उसके बाद आपका क्या है, the author's guest was dash through Paris, तो आपका क्या रहेगा, पासिंग थ्रू पेरिस, ओके। चलो अभी अगले पेज पे। अब यहाँ पे देखो आपको क्या दिया गया है, यहाँ पे आपको यूज अप्रोप्रिएट आर्टिकल्स। पहला क्या है आपको, I have just had dash snack, क्या रहेगा आपका, अ स्नैक। देन आपका सेकंड है I have dash cup of coffee in the morning, तो क्या रहेगा, I have a cup of, I have a cup of coffee in the morning. Third क्या है, I want just dash ice cream and coffee, तो आपका क्या रहेगा, I want just an ice cream and coffee. Fourth क्या है, author and and his guest gave dash order and then waited for dash asparagus to to be cooked, तो आपका क्या रहेगा, author and his guest gave the order and then waited for the asparagus to be cooked, ठीक है। अब देखो आपको टेंथ में क्या है, आपको बोले classify the following words in the given table appropriately. तो देखो यहाँ पे आपको क्लासीफाई करने बोल गए, जो वर्ड्स दिए गए वो नाउन है या वर्ब है या एडजेक्टिव या एडवर्ब है, वो आपको, ठीक है। तो इसका देखो कंप्लीट आंसर ये रहेगा।
ओके, अब देखो इलेवेंथ में आपको क्या दिया गया है, यहाँ पे study the different uses of could, identify the it indicates. तो यहाँ पे देखो आपको यहाँ पे जो दिया गया है इसमें कैसे आप लिखोगे, lack of rain could cause drought, ठीक है। तो क्या है हमारा सेंटेंस, देखो lack of rain could cause drought. तो ये क्या है, यहाँ पे क्या बता रहे हैं, ये हमारी पॉसिबिलिटी है, ठीक है। तो ये यहाँ पे जो कुड है ये पॉसिबिलिटी है। बी क्या है, Abhi could perform well in his school days. यहाँ पे देखो कुड क्या है, ठीक है, पास्ट एबिलिटी, मतलब ये बोल रहे हैं कि वो परफॉर्म कर सकता था स्कूल में अच्छे से, तो ये पास्ट एबिलिटी है। Instead of playing computer games you could play a real game with friends. तो ये क्या है, देखो यहाँ पे कुड क्या है, ये, ये हमारा सजेशन है, ठीक है, ये सजेशन है। उसके बाद क्या है, could I use your computer for, uh, surfing net. तो यहाँ पे देखो ये जो कुड है इसका क्या मीनिंग है, यहाँ पे क्या कर रहे हैं, ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, ये सेंटेंस में हमारा रिक्वेस्ट है। देन आपको ई में क्या है, we could go, uh, on an exclusion, sorry excursion. Then देखो लास्ट में आपको क्या है, we could go on an excursion if you didn't have an exam, if you didn't have exam. तो इसमें देखो कुड क्या है, यहाँ पे क्या रहेगा आपका, यहाँ पे आपका सजेशन कंडीशन क्या रहेगा, कंडीशन रहेगा यहाँ पे आपका, ठीक है, क्योंकि देखो यहाँ पे बोल रहे हैं कि अगर, अ, एग्जाम नहीं रहता तो जाते, ठीक है, तो ये यहाँ पे कंडीशन है, समझे ना, आपकी कंडीशन ही है ना। क्या यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि अगर एग्ज़ाम नहीं रहता तब हम कहीं, अ, कहीं जाते, जर्नी पे कहीं जाते, तो ये है हमारा कंडीशन। अब देखो ट्वेल्थ में आपको क्या है, fill in the gaps with appropriate preposition to make passage meaningful. देखो ये पैसेज दिया है, इसमें जो गैप्स आपको दिए इसमें आपको अप्रोप्रिएट जो मीनिंग्स, मीनिंगफुल जो आपको प्रपोजिशन है वो फिल करना है। तो देखो इसको आप इस तरीके से लिख सकते हो सारे मीनिंग से, ठीक है, यहाँ पे ये हमारा कंप्लीट हो जाएगा। थर्टीन क्या है देखो आपको, थर्टीन में आपको है on the occasion of Diwali write a letter to your friend to invite him her to celebrate the festival in an innovative way, use the following hints. तो देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि दिवाली के अवसर पर आप अपने दोस्त को एक लेटर लिखो ताकि आप लोग एक अलग तरीके से, अ, अ, अनोखे अंदाज में दिवाली मनाओगे। तो ये पॉइंट्स का इस्तेमाल करके आपको दोस्त को लेटर लिखना है, चिट्ठी लिखना है। तो देखो यहाँ पे पॉइंट्स दिए गए, आप ये पॉइंट्स पढ़ के लेटर लिख सकते हो इस तरीके से।
ठीक है, अब देखो लास्ट क्वेश्चन क्या आपको फोर्टीन फर्दर रीडिंग। यहाँ पे देखो आपको कुछ ऑथर की बुक्स दिए गए, उनके नाम दिए गए और आपको रीड करने बोला है, ठीक है। यहाँ पे लिखना आपको कुछ नहीं है, ओके। तो ये आपको रीड करना है। और यहाँ पे देखो हमारा ये जो चैप्टर है 4.2 कंप्लीट हो गया है, ओके। अभी अगले वीडियो में हम करेंगे 4.3। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो ताकि आपको अगला वीडियो भी मिले। और ये वीडियो जो भी हमने किया है, अगर आपको अच्छा लगा तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.